साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे चैनल पर। तो जैसा कि मैंने अपने पिछले वीडियो में मैंने आपको बता दिया था कि ICARJRF का रिस्पॉन्स शीट आ गया है, तो उसी के रिगार्डिंग यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। बेसिकली इसको डिस्कस करने का जो मेरा पर्पज़ है वो आपके लिए एक आई ओपनर होने वाला है, ठीक है। तो जो बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं वो इसको अंत तक ज़रूर देखेंगे, क्योंकि ऐसे मैं बहुत सारे जब मैं फॉर्म्स रिलीज़ होते हैं या कोई भी जेआरएफ का एग्ज़ाम होता है तो मैं आपसे बोलता हूं कि आप उस फॉर्म को फिल करिए, या पर्टिकुलर मेरे पास ऐसे कमेंट्स आते हैं कि कोई भी जेआरएफ का एग्ज़ाम निकला है, मान लीजिए कि आईसीएआर है, ठीक है, या आप मान लीजिए कि कोई और भी एग्ज़ाम है, मान लीजिए कि अभी जीएस 2020 का आने वाला है जो कि आपका टाइफर का है 2022 का, ठीक है। तो ऐसे कमेंट्स आते हैं मेरे पास कि सर आप उसके लिए स्पेसिफिक पढ़ाना शुरू कर दीजिए या आप गेट के लिए पढ़ाना शुरू कर दीजिए। तो जैसा कि मेरा जो कंसर्न है वो ये रहता है कि आप केवल जेआरएफ मान के पढ़ाई करिए, मतलब आप बायोलॉजी पढ़िए, हर जगह वही क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो उसी के रिगार्डिंग है, क्योंकि जैसे मैंने आपको बोला था कि आप आईसीआर जो है उसको फॉर्म को फिल करिए और क्वेश्चंस आपकी ही चीज़ों से ही आएंगी। तो यहाँ पे दो चीज़ें हैं कि जो भी लेक्चर्स मेरे यूट्यूब चैनल पे मेरे अवेलेबल हैं उसमें से कितने क्वेश्चंस आपसे पूछे गए हैं, जो मैंने टॉपिक्स आपको पढ़ाए हैं वो आपको मैंने यूनिवर्सल टॉपिक्स पढ़ाए हैं, ठीक है। वहाँ से तो क्वेश्चंस आपके बनने ही बनने हैं। बाकी समय का अभाव था तो मैंने अभी बहुत चीज़ों को कवर नहीं किया है, बट समय आने पर रिमेनिंग चीज़ें भी कवर हो जाएंगी और जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो मैं आपको बता चुका हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन है ये आईसीआर के क्वेश्चंस को हम डिस्कस करेंगे और देखते हैं कि यहाँ पे कितने क्वेश्चंस पढ़ाए हुए आए थे और कितने क्वेश्चंस आपके नॉर्मल क्वेश्चन थे जो आप एज अ बायोलॉजी बैकग्राउंड के स्टूडेंट होके जो चीज़ें आपने बीएससी एमएससी में पढ़ी होंगी वो चीज़ें आपको करनी चाहिए थी, ठीक है। तो ये आपके लिए जो आई ओपनर लेक्चर होने वाला है। अब इसको यहाँ से हम डिटेल में समझते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पे, हालांकि ये जो पेपर है ये मैं आपको बता देता हूँ शॉर्ट में, ये Biochemistry पार्ट का क्वेश्चन है, ठीक है। मतलब जिस बच्चे ने आईसीआर ये पर्टिकुलर जेआरएफ का क्वेश्चन है, ठीक है, जो पीएचडी एंट्रेंस के लिए एग्जाम था, ठीक है। तो वहाँ पे क्रॉप साइंस करके ये सब्जेक्ट्स वगैरह थे, जिसमें अब मुझे याद नहीं कि सेकंड थर्ड जो भी था, उसमें जिसने स्पेसिफिक सब्जेक्ट चूज किया था वो आपका Biochemistry था। तो इसी तरीके से और भी सब्जेक्ट्स में भी रहे होंगे, बट मेरे को Biochemistry पार्ट का क्वेश्चंस अवेलेबल था तो मैंने इसी के रिगार्डिंग वीडियो बनाया है, ठीक है। तो बल्कि मेरा हाँ एक चीज़ और भी जो है वो मैं बेसिकली लाइफ साइंस को डील करता हूँ, तो हालांकि एग्रीकल्चर में अगर आप जाएंगे तो उसके बहुत ही अंदर जाके मैं एंटोमोलॉजी ऐसे करके बहुत सारी उनकी शाखाएं होती हैं, तो उसके रिगार्डिंग तो मैं वीडियो नहीं बना सकता हूँ, बट हाँ जो आपके कोर लाइफ साइंस से होकर गुजरेंगी उन चीज़ों को मैं काफ़ी अच्छे से एक्सप्लेन कर सकता हूँ, उनके बारे में मुझे पता है। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ऐसे एग्जाम्स भरने से आपकी सीवी स्ट्रांग होती है, आपका कॉन्फिडेंस बढ़ता है। और जैसा कि मैंने आपको एक बार और भी बता चुका हूँ कि आप जब किसी प्रोजेक्ट के लिए अप्लाई करते हैं तो वहाँ पे एक कॉलम में आईसीआर भी कंसीडर किया जाता है। तो यानी कि अगर आपका ये क्वालिफाई होगा तो आप उसके लिए एलिजिबल हो जाते हैं। कहने का मतलब अगर आप किसी इंस्टीट्यूट में प्रोजेक्ट ज्वाइन करते हैं, अगर आपके पास कोई जेआरएफ नहीं है तो शायद आपको कम पैसे दिए जाएँ, अगर आपका जेआरएफ है तो आपको कुछ में वरीयता दिया जाएगा। तो इन चीज़ों के अनुसार जो है ये एक अच्छा पेपर है जिसको बच्चों को फॉर्म फिल करना चाहिए।
राइट। तो अब हम यहाँ पे क्वेश्चंस डिस्कशन की पार्ट की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पे ये क्वेश्चन आईडी 2895 है। The term vaccine derived from the Latin से डिराइव किया गया है वर्ड वैका। इसकी मीनिंग क्या है? तो अगर आप इस चैनल पे नए जुड़े हैं तो आप मेरे वैक्सीन का एक मैंने पूरा सेपरेट वीडियो बना के रखा है, और जब मैंने आईसीएमआर के रिगार्डिंग हम लोगों ने क्वेश्चंस को डिस्कस किए थे, वहाँ पे भी मैंने इस पार्ट को डिस्कस किया था कि वैक्सीन टर्म किसने दिया था, उसके अलावा ये पूरी स्टोरी कहाँ से आती है। तो यहाँ पे मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया था। आपके एडवर्ड जेनर एक साइंटिस्ट होते हैं, ठीक है, जिनको फादर ऑफ इम्यूनोलॉजी कहते हैं। ये सारी बातें आपको तुरंत रिकॉल हो जानी चाहिए। और उन्होंने जो वैक्सीन बनाई थी, उन्होंने जो बनाई थी वैक्सीन, उन्होंने अ, मतलब स्मॉल पॉक्स को ठीक करने के लिए काउ पॉक्स वगैरह का इस्तेमाल किया था। तो ये पूरी एक डिटेल में स्टोरी थी, तो वहाँ से इसका आंसर आपका सॉल्व हो जाएगा। तो यानी कि जो इसका करेक्ट आंसर बनेगा वो काउ बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका जो करेक्ट आंसर है वो 11577 इसका करेक्ट ऑप्शन दिया गया है। तो यहाँ पे जो आपके लिए आई ओपनर हुआ कि जो चीज़ें मैंने पढ़ाई वहाँ से क्वेश्चन डेराइव्ड हुआ। इसके अलावा एग्रीकल्चर नाम दिया गया है, तो ऐसा नहीं है कि यहाँ पे इम्यूनोलॉजी से क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। बेसिक चीज़ें तो आपसे पूछी जा सकती है ना, आपसे टी सेल्स बी सेल्स नहीं पूछेंगे, बट आपसे कोर चीज़ें तो पूछी जा सकती हैं, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ें था। बाकी जहाँ पर वैक्सीन का नाम आएगा वहाँ से आपको वैक्सीन पढ़ना है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, यहाँ पे कुछ नए क्वेश्चंस भी आएंगे जिनको मैं इसी समय ही एक्सप्लेन करता हुआ चलूंगा और आप उसको नोट डाउन कर लीजिएगा, क्योंकि स-, क्योंकि ये मतलब बार-बार ऐसी चीज़ों को कवर कर पाना, क्योंकि कुछ क्वेश्चंस अच्छे मिल जाते हैं तो वहीं पर मैं उन चीज़ों को आपको एक्सप्लेन कर दूंगा, ठीक है। तो ये पर्टिकुलर आईसीएआर के लिए वीडियो नहीं कह सकते हैं, ये आपका जनरल पढ़ाई के लिए भी वीडियो है कि आप क्वेश्चंस को सॉल्व करिए और उनसे सीखिए, राइट। फिर यहाँ पर एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया, ये भी क्वेश्चन जो कि मैं बार-बार आपको बोलता हूँ, which of the following is the only vitamin containing a trace element जिसमें कोबाल्ट पाया जाता है, ठीक है। तो कोबाल्ट के लिए भी मैंने ये मेरा एक पूरा विटामिन का लेक्चर अवेलेबल है जो कि आपको देखने को मिल जाएगा। तो इसमें आपको विटामिन बी ट्वेल्व होता है। बाकी कोबाल्ट की ऑक्सीडेशन स्टेट भी आपसे कभी पूछी जा सकती है, तो वो आपका प्लस थ्री स्टेज में होता है। बस इतनी बातें याद रखिएगा। तो यहाँ पर भी इन्होंने जो है वो इसका करेक्ट ऑप्शन दिया है 11446, ठीक है। अब हम नेक्स्ट पार्ट की तरफ चलते हैं। अब यहाँ से क्वेश्चंस अच्छे स्टार्ट हुए हैं जो कि बेसिक हैं। अब यहाँ पे समझिएगा, मैंने एंजाइम्स आपको नहीं पढ़ाए हैं, ठीक है। बस आपको मैंने क्वेश्चन सॉल्व कराते समय जब मैंने आईसीएमआर के क्वेश्चन सॉल्व कराए थे तो मैंने वहां पे आपसे डिस्कस किया था, ठीक है। तो यहाँ पे हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और बहुत ही आसान क्वेश्चन, बहुत ही बेसिक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था इस बार, ठीक है। और यहाँ पे इसका एक्सप्लेनेशन भी मैं दे दूंगा। तो यहाँ पे दिया गया है कि given below are the two statement आपको दिए गए हैं, एक आपका एसर्शन है और एक आपका लेबल्ड है, तो रीजन है। तो आपको इसको दोनों ही स्टेटमेंट को आपको रीड आउट करना है और मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर को आपको क्या करना है, चूज करना है, समझ रहे हैं। तो यहाँ पर दिया गया है कि enzymes become inactive at below minimum temperature. तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज, अगर आपने कभी एंजाइम्स को छो-, छोटे में भी पढ़ा होगा तो एंजाइम्स जो होते हैं ना, उनको एक पर्टिकुलर टेम्परेचर चाहिए होता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, ऑप्टिमम टेम्परेचर बोलते हैं, यही तो बोलते हैं।
जैसे कि मैंने आपको बताया था कि पेप्सिन है, ठीक है, या पेप्सिन एंजाइम है, या आपका कोई भी यूरिएज एंजाइम है, या कोई भी चीज़ है, तो उसको एक पर्टिकुलर पीएच या पीएच चाहिए होता है, टेम्परेचर चाहिए होता है, जहां पर वो एक्टिव रहता है, ठीक है। तो उसी तरीके से होता है। तो इस ऑप्टिमम टेम्परेचर के अगर आप बिलो जाएंगे तब भी एंजाइम अपनी एक्टिविटी को खो देगा, और इसके अबव जाएंगे तब भी वो अपनी एक्टिविटी को खो देगा। तो ये बात आपका सही है कि enzyme become inactive at below minimum temperature से क्या हो जाते हैं, वो इनएक्टिव हो जाते हैं। रीजन में इन्होंने दिया है inactivity of the enzyme is due to the denaturation. तो यहाँ पे अगर आपने थोड़ा सा भी अगर आप डीएनए पार्ट को भी पढ़ा होगा तो जब भी हम डीनेचुरेशन की बात करते हैं तो बेसिकली ये आपका जब आप हाई टेम्परेचर पे करते हैं तब वो डीनेचुरेशन होता है, ठीक है। हालांकि डीनेचुरेशन करने के बहुत सारे केमिकल्स भी यूज़ किए जाते हैं, बट बेसिकली जब डीनेचुरेशन होता है तो वो हाई टेम्परेचर पे होता है। तो बिलो टेम्परेचर में डीनेचुरेशन नहीं होता है, वहाँ पे जो एक्टिव हो रहा है वो एक दूसरा कारण है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने इसको लगाया हुआ है, आप यहाँ पे देख सकते हैं enzyme generally function in a narrow range of temperature, the temperature at which the enzyme show it highest activity, उसको हम क्या बोलेंगे, ऑप्टिमम टेम्परेचर बोलेंगे। तो इसको यहाँ से समझ लीजिए आज से। एंजाइम एक्टिविटी डिक्लाइन, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है, यहीं से क्वेश्चन डेराइव्ड हुआ है इस लाइन से कि enzyme activity decline both below and above the optimum temperature. तो मतलब उसके ऊपर भी डिक्लाइन हो जाएगी और बिलो भी डिक्लाइन हो जाएगी। Low temperature preserve the enzyme is a temporarily inactive state and when the temperature को जब हम नॉर्मल कर देते हैं तो वो अपनी एक्टिविटी को, जो खोई एक्टिविटी है उनको वापस से प्राप्त भी कर लेते हैं। इसके अलावा high temperature destroy enzyme by causing their denaturation. तो जो मैंने आपको बताया कि हाई टेम्परेचर से डीनेचुरेशन होता है तो वो बात सही है। At high temperature the kinetic energy of a molecule become strong to break the, आपके हाइड्रोजन बॉन्ड ही बेसिकली ब्रेक किए जाते हैं, राइट। तो जब आप डीएनए के केस में पढ़ते हैं तो वहां पर भी जब डीनेचुरेशन होता है तो वहां पे जो बेसिस के बीच में हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं वही आपके ब्रेक होते हैं, और यहाँ पर भी हाइड्रोजन बॉन्ड ही ब्रेक होते हैं। बेसिकली आपके क्या होते हैं, हाइड्रोजन बॉन्ड जो कि टर्सरी स्ट्रक्चर को मेंटेन करने का काम करते हैं, जिससे उनकी क्या हो जाती है, कैटालिटिक एक्टिविटी खो जाती है, ठीक है। इस डीनेचुरेशन हो जाता है और once the enzyme protein denature it remains inactive जब तक आप उस टेम्परेचर को नॉर्मल नहीं लाएंगे। तो दो बातें आपको यहाँ पे समझनी है। सबसे पहली बात, एक ऑप्टिमम टेम्परेचर है, ठीक है, उसके आगे जाएंगे तब भी काम खराब हो जाएगा, पीछे जाएंगे तब भी खराब हो जाएगा, लेकिन जब भी एंजाइम इनएक्टिव होगा, लेकिन जैसे ही आप उसको एक नॉर्मल टेम्परेचर, उसका ऑप्टिमम टेम्परेचर प्रोवाइड करेंगे, वो मान लीजिए कि वो एक्टिव हो जाएगा। और इसके अलावा ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आने वाले टाइम में आपसे पूछा जा सकता है कि जब आप इसकी एक्टिविटी को, ग्राफ को ड्रॉ करते हैं टेम्परेचर और एंजाइम एक्टिविटी, तो ये आप जब एंजाइम की एक्टिविटी और टेम्परेचर के बीच में जब आप एक ग्राफ ड्रॉ करते हैं तो ये आपका एक बेल शेप्ड का ग्राफ आता है। इसको याद रखिएगा, हो सकता है नेक्स्ट टाइम एग्जाम में पूछ ले। और टेम्परेचर का भी ऐसा ही ग्राफ होता है। और यहाँ पे मैं ग्राफ के मामले में मैं आपको यहीं पर ही बता देता हूँ, हालांकि जब हम डिटेल में समझेंगे तो इसको भी समझ लेंगे। पीएच, तो पीएच और टेम्परेचर का ग्राफ जो होता है वो एक जैसा होता है, तो pH is equal to temperature, दोनों का ही ग्राफ आपको इसी तरीके से देखने को मिलेगा, ठीक है।
तो ये एक्सप्लेनेशन मैंने आपको दे दिया है। अब यहाँ पे आप इसको समझ लीजिए। तो यानी कि असर्शन जो था वो आपको ट्रू दिया गया है कि एंजाइम अपनी इनएक्टिविटी खो देगा जब उसके मिनिमम टेम्परेचर पे आएगा, लेकिन क्या ये डीनेचुरेशन की वजह से हुआ? नहीं। तो यहाँ पे जो आपका बनेगा कि बोथ तो करेक्ट नहीं है, तो यानी कि ये ऑप्शन कट गया, ये ऑप्शन कट गया, A is correct but R is not correct, ये आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा कि आर जो है वो करेक्ट नहीं है, समझ रहे हैं। तो यानी कि एक फोर इलेवन जो है वो इसका करेक्ट आंसर है, इन्होंने यहाँ पर दिया है। तो आज से हमने इस क्वेश्चन के भी एक्सप्लेनेशन को समझ लिया। बाकी जिन लोगों ने किया होगा उनको बहुत अच्छी बात है, आराम से ये क्वेश्चन लगना चाहिए था बेसिक इन्फॉर्मेशन के साथ। बाकी जिनको नहीं पता था उनको भी मैंने एक्सप्लेन कर दिया है। फिर यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, हालांकि मॉलिक्यूलर बायोलॉजी है, ये भी मैंने आपको नहीं पढ़ाया है, बट आने वाले समय में पढ़ाएंगे। बट ये भी आपका बहुत ही ईजी क्वेश्चन मैं कहूँगा, कुछ करना ही नहीं था। अगर आप थोड़ा भी अगर आप रिपेयर पाथवे अगर आप पढ़ते हैं, रिपेयर सिस्टम पढ़ते हैं, तो which of the following mechanism will remove uracil and incorporate the correct base को लगाएगा। तो ऑब्वियस सी बात है कि जब आप ये बहुत सारे आपके रिपेयर सिस्टम पाथवे होते हैं, मिसमैच जो होता है वो एक अलग स्टोरी होती है जहाँ पे, अ, सिस्टम आपका रिकॉग्नाइज करता है पेरेंटल डीएनए को देखकर। डबल स्ट्रैंड ब्रेक आपका अलग चीज होता है। न्यूक्लियोटाइड एक्सीशन में क्या होता है कि एक पर्टिकुलर न्यूक्लियोटाइड की चेन को रिमूव किया जाता है। केवल बेस वाले में क्या होता है कि जब आप बेस को हटाते हैं और उसमें आप करेक्ट बेस को, मतलब पहले इसका जब पूरा प्रोसेस होता है डिटेल में आप पढ़ेंगे तो पहले उसके ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड को ब्रेक करके पर्टिकुलर बेस को हटाया जाता है, ठीक है। इस तरीके से ये पूरी स्टोरी होती है। तो यहाँ पर बेस ही पूछा था तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे भी आप कॉमन सेंस लगा के कर सकते हैं, बेस एक्सीशन रिपेयर पाथवे। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो 420 है। और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज आपको यहाँ से ये भी समझ के जानी है कि ये तीनों पेपर, अगर मैं आपका जेआरएफ के पेपर की बात करूं, केवल आईसीएमआर को अगर हटा दिया जाए, ठीक है, तो बाकी आपका डीबीटी हो गया, आईसीएआर हो गया, ठीक है, और सीएसआईआर हो गया, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चन जो पेपर है वो एनटीए कंडक्ट करा रहा है, तो एनटीए जो पेपर बना रहा है तो उसके सारी चीज़ों पे आपको निगाह रखनी होगी कि ये कहाँ-कहाँ पे क्या पूछ रहे हैं, ठीक है। तो अभी आप देखेंगे कि कुछ क्वेश्चंस जो है वो मिलते-जुलते ही क्वेश्चंस पूछे गए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको नज़र बैठानी होगी कि हमारा जो एक तरीके से कहते नहीं कि अगर आप अपने दुश्मन पे नज़र बैठा लेंगे तभी आप चीज़ों को समझ पाएंगे कि उसका अगला स्टेप क्या हो सकता है, ठीक है। तो इन्होंने जितने क्वेश्चंस आपसे पूछे हैं, तो जहां तक अगर आपका पॉसिबिलिटी हो तो एनटीए जो भी बायोलॉजी से रिलेटेड पेपर कराता है, इवन मैं यहाँ पे नीट को भी शामिल करूंगा, आप नीट के भी पेपर को देखिए कि नीट में इन्होंने कौन से क्वेश्चंस पूछे थे। इससे क्या होगा कि आपकी प्रैक्टिस होगी, ठीक है, और एटलीस्ट जो आपके सेक्शन बी टाइप वाले क्वेश्चन है वो आपके तैयार हो जाएंगे। और हो सकता है कभी-कभी अगर वो क्वेश्चंस आपके रिपीट हो गए तो आप उनको समझ सकते हैं, ठीक है, कर सकते हैं, जल्दी कर सकते हैं। तो इस चीज़ों को याद रखिएगा। बाकी ये सारे टॉपिक्स जो है वो इंपॉर्टेंट है। यहाँ से ये भी समझिएगा कि नेक्स्ट टाइम जब हम तैयारी करके पेपर देने जाएंगे तो हम इन चीज़ों को जरूर पढ़ के जाएंगे। मतलब मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में रिपेयर सिस्टम से क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है।
और ये सदियों से बनते हुए आए हैं तो इसमें कोई नई बात भी नहीं है, बट हाँ अब आपके सामने यहाँ पे दिख रहा है तो आप इन चीज़ों को पढ़ लीजिएगा, राइट। तो ये करेक्ट ऑप्शन हो गया। इसके बाद रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज ये मैंने आपको पढ़ाया है, ठीक है। ये साइंटिस्ट का क्वेश्चन जो आप कहते हैं कि आईसीएमआर में केवल पूछा जाता है, ऐसा नहीं है। ये क्वेश्चंस आपके यूनिवर्सल होते हैं और कुछ चीज़ें जो होती हैं वो अमर हो जाती हैं जिनके बिना पेपर नहीं बनते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर पूछा गया who discover the enzyme reverse transcriptase, तो जो मैंने आपको आईसीएमआर के क्वेश्चंस आपको रिवाइज कराए थे, ठीक है, वहाँ पे मैंने आपको बताया था, पूरा मैंने एक्सप्लेनेशन लिखा था कि उसकी डिस्कवरी के लिए आपके टीमैन एंड बाल्टीमोर, ये दो साइंटिस्ट का नाम लिया जाता है, इनको याद रखिएगा। कोरेनबर्ग आपके डीएनए से रिलेशन है, ठीक है। तो यहाँ से आप इसको ट्रेस भी कर सकते थे, बाकी ट्रेस की आवश्यकता भी नहीं है। रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज का जब भी नाम आएगा तो टीमैन एंड बाल्टीमोर का नाम जरूर आएगा। तो यहाँ पे 11416 इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। फिर ये क्वेश्चन भी आपका टीलोमरेज से क्वेश्चन पूछा गया है। हालांकि ऐसे क्वेश्चन आपको अगर आप प्रीवियस में देखे होंगे तो आपको डीबीटी में ऐसे क्वेश्चन मिल जाएंगे जो कि 2021 में या 22 में क्वेश्चन पूछे गए हैं टीलोमरेज से। तो वही सारे ऑप्शंस यहाँ पे सेट किए गए हैं कि कौन सा स्टेटमेंट ट्रू नहीं है। तो टीलोमरेज कंटेन्स अ राइबोजाइम, तो ये बात सही है, टीलोमरेज आपका एक राइबोजाइम होता है, मतलब आरएनए कंटेनिंग एंजाइम होता है। बेसिकली ये आपका रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज है। तो ये बेसिकली क्या करता है, एक बार ऐसे भी क्वेश्चन दे दिया गया था, बच्चे छोड़ के चले आए, आरएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज भी इसको बोलते हैं, इसको याद रखिएगा। मतलब क्या करता है, जैसे आपका डीएनए है तो नॉर्मल स्टोरी यही है कि डीएनए से आरएनए बनना, आरएनए से प्रोटीन बनना, यही आपका सेंट्रल डॉगमा है। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, रिवर्स जा रहे हैं। और जो हमेशा एंजाइम होता है उसको हम ऐसे भी पढ़ते हैं कि डीएनए पॉलीमरेज लिखा है तो उसको हम डीएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज, क्योंकि टेम्पलेट उसने डीएनए का इस्तेमाल किया तो डीएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज, ठीक है। तो उसी तरीके से जब आप यहाँ पे देखेंगे तो ये आपका आरएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज है, समझ रहे हैं। तो ये सारे नामनक्लेचर में भी आप कंफ्यूज नहीं होंगे। बाकी ये आपका आरएनए कंटेनिंग एंजाइम है तो हम इसको राइबोजाइम कह सकते हैं। इसके अलावा telomerase activity decreases as the cell ages, तो ये आपकी पूरी एजिंग में आप देखते हैं कि जब आप सेल्स एजेस होते हैं तो वहां पे इनकी एक्टिविटी जो होती है वो डाउन होती जाती है, इसीलिए टीलोमरेज एंजाइम आते हैं, अपना काम करते हैं। ये बहुत ही मतलब बहुत ही खूबसूरत स्टोरी है, जब आप मॉलिक्यूलर बायोलॉजी पढ़ते हैं तो वहाँ पे आपका इनकाउंटर होगा। इसके अलावा telomerase synthesis require three prime end of the chromosome, जो कि प्राइमर के तरीके इस्तेमाल करेगा और 5 टू 3 प्राइम डायरेक्शन में सिंथेसिस करेगा, ठीक है। और एक चीज और यहाँ से सीखते जाइए, मैं आपको एक कॉन्सेप्ट दे रहा हूँ, 95% या कह लीजिए 90 टू 95% केसेस में मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में चाहे आप डीएनए की सिंथेसिस देखें चाहे आरएनए की सिंथेसिस देखें, सारी synthesis 5 prime to 3 prime होती है। ओकाजाकी फ्रेगमेंट की भी सिंथेसिस 5 प्राइम टू 3 प्राइम होती है और टीलोमरेज की भी सिंथेसिस जो होती है वो 5 प्राइम टू 3 प्राइम होती है, ठीक है। अगर आपको आता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं अगर आता है तो उसको डिटेल में हम आगे समझ लेंगे, ठीक है। बट अभी आप इतना जानेंगे कि कुछ भी होता है मोस्टली सिंथेसिस आपकी 5 प्राइम टू 3 प्राइम होती है। तो यहाँ पे आपको not true देखना था, यहाँ पे जो इन्होंने आंसर दिया है telomerase synthesis require the 5 prime end of the chromosome and 3 prime to 5 prime direction, तो ये स्टेटमेंट इन्होंने गलत दिया है। तो यानी कि जो इसका करेक्ट आंसर बनेगा वो 404 बनेगा।
तो ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट मैं लिख देता हूँ, इस पार्ट को पढ़ के जाइएगा। आने वाले आपके डीबीटी का जो एग्जाम होने वाला है वहाँ पे ऐसे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं और इन्होंने पूछा भी है, ठीक है। तो इसमें कोई दो राय की बात नहीं है, एग्जाम्स में ऐसे क्वेश्चंस आपसे पूछे गए हैं तो इसको याद रखिएगा, फेवरेट टॉपिक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन जेनेटिक कोडॉन, आपका इसको पूरा वीडियो आपको अवेलेबल है मेरे चैनल पे, वहीं से क्वेश्चन पूछा गया, आराम से आप कर सकते थे। Which of the following statement is not correct about genetic codon के बारे में क्या नहीं सही है, ठीक है। तो अब आप इसको पढ़िए। अमाइनो एसिड में be specified by more than one codon, तो ये बात सही है, जब आप पढ़ेंगे इसको डिटेल में वीडियो जाके देखिएगा। इसके बाद मैंने बहुत बार आपको रटाया है A U G is the most common signal for beginning of a polypeptide in the all cell, ये भी आपका सही है। मैंने आपको बताया था कि 98% केस में जो आपका इनिशिएशन कोडॉन होता है वो आपका ए यू जी होता है। बेसिकली जब भी इसका नाम आया तो ये भी याद आना चाहिए, मेथियोनिन अमाइनो एसिड को कोड करता है, ठीक है। और जब ये रिमेनिंग 2% केस में आपका कौन होता है, जी यू जी होता है, ठीक है। तो ये चीज़ों को आप हमेशा याद रखेंगे, ठीक है। फिर इसके बाद genetic codon are triplet of nucleotide that code for specific amino acid, तो ये भी बात सही है, ट्रिपलेट ही तो होते हैं। इसके बाद genetic codon are read in a successive and overlapping fashion, ना ना ना, ओवरलैपिंग फैशन में नहीं पढ़े जाते हैं, ठीक है। उनको हम ओवरलैप नहीं करते हैं। अगर हमने 3 पढ़ लिया है तो नेक्स्ट 3 ऐसे पढ़ेंगे, नेक्स्ट 3 ऐसे पढ़ेंगे, बीच में ये नहीं कि किसी को छोड़ दिया जाएगा, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट इनका करेक्ट था, इनकरेक्ट था सॉरी। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन बनेगा आईडी वो आपका 424 बनेगा। इस क्वेश्चन की आईडी यहाँ पे दी गई है, तो इस क्वेश्चन को भी जाके पढ़िए। जेनेटिक कोडॉन, ये सब आपके यूनिवर्सल टॉपिक हैं, इसी वजह से मैंने आपको पहले ही पढ़ा दिया था कि ये सारे क्वेश्चंस आपको एग्जाम में मिलेंगे, ठीक है। और जो बच्चों ने पढ़ के गए होंगे या आईसीआर सोचा नहीं होगा, अगर मेरी बात को फॉलो किया होगा कि ये केवल जेआरएफ का एग्जाम है, तो उनको डेफिनेटली फायदा हुआ होगा, समझ रहे हैं। और आप भी अब आज से अपनी मानसिकता को बदल दीजिए, आराम से एक बायोलॉजी समझ के पढ़ाई करिए। ये सब बेसिक चीज़ें नहीं बदलेंगी भाई। आपका मॉलिक्यूलर बायोलॉजी थोड़े बदल जाएगा, जेनेटिक कोडॉन थोड़े बदल जाएगा, इम्यूनोलॉजी थोड़े बदल जाएगी, एंजाइम्स थोड़े बदल जाएगा, ठीक है। तो इन चीज़ों को आपको ध्यान रखना होगा। फिर जब भी आप बायोटेक्नोलॉजी के फॉर्म में जाते हैं तो गोल्डन राइस, ये आपका एक फेवरेट टॉपिक है। इसको भी मैंने जब आपको आईसीएमआर के क्वेश्चन के रिवीजन के समय मैंने बताया था, वही क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है। दो स्टेटमेंट दिए गए हैं, देख लेते हैं। तो golden rice is rich in the pro vitamin A, बिल्कुल सही बात है। विटामिन ए को जो डिफिशियंसी थी उसको बढ़ाने के लिए किया गया था। वह विटामिन ए जो कि मैंने आपको विटामिन के लेक्चर में भी बताया है कि ये आपका बीटा कैरोटीन से बनता है, इसका जो प्रिकर्सर होता है ये आपका बीटा कैरोटीन होता है। दो molecule of the beta carotene से एक molecule of the vitamin A बनता है। कहाँ बनता है? आपके इंटेस्टाइन में बनता है। ये सारी चीजें मैंने आपको बता रखी है। इसके बाद यहाँ पे जब इसको जेनेटिक इंजीनियरिंग किया गया तो वहां पे दो जीन थे, हालांकि इस पार्ट को मैंने नहीं कवर किया है, बट यहाँ से आप पकड़ सकते थे कि बीटा कैरोटीन बायोसिंथेसिस में ही सारा खेल किया गया था। तो यानी कि टू जीन, इसको भी आवाज से याद रख लीजिएगा, P S Y and carotene, मतलब एक आपका कैरोटीन बायोसिंथेसिस में था और एक आप इसको देख लीजिएगा पी एस वाई ठीक है, तो यहाँ पे जो इसका करेक्ट, करेक्ट आंसर जो आपका बनेगा वो आपका बनेगा कि दोनों ही ऐसे स्टेटमेंट ट्रू हैं और जो आपका बी है, सॉरी, तो जो आपका आर है वो उसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन है। ठीक है, तो यानी कि A and R are true and R is the correct explanation of the A. तो 1505 ये हो गया। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका जो करेक्ट ऑप्शन दिया गया है वो ये दिया गया है। बाकी ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है आने वाले एग्जाम्स के लिए, गोल्डन राइस को पढ़ के जाइएगा, डेफिनेटली आपको क्वेश्चंस मिलेंगे। कौन से इसके साइंटिस्ट थे, कौन सा जीन था, किसमें इंट्रोड्यूस कराया गया, कौन सा वेक्टर इस्तेमाल किया गया, ये सारे पहलू को पढ़ के जाइएगा। बाकी मेरे वीडियो भी देख लेंगे तो आपको ये पार्ट मिल जाएगा। फिर यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, ये भी आपका बीटी से क्वेश्चन है, बायोटेक्नोलॉजी से क्वेश्चन है, बहुत आराम से लगने वाला क्वेश्चन था। Which of the following strategy was used to genetically engineer rainbow papaya to control ring spot virus, ring spot virus. तो बेसिकली जब आप, अ, अ, इस, जब आप जाते हैं पढ़ने के लिए, यहाँ पे जब बायोटेक्नोलॉजी आप पढ़ते हैं तो जब आप डिजीज रेजिस्टेंट प्लांट वगैरह बनाने के लिए पढ़ते हैं, ठीक है, रेजिस्टेंट प्लांट का पूरा चैप्टर पढ़ेंगे तो वहाँ पे आप ड्रॉट रेजिस्टेंट, हर्बिसाइड रेजिस्टेंट, ठीक है, तो ये पार्ट तो पहली बात तो समझ लीजिए कि बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपके पास कोई बुक अवेलेबल है तो आप इसको अपने टिप्स पे कर लीजिएगा, कौन से रेजिस्टेंट में कौन-कौन से जीन का अल्टरेशन किया जाता है, क्या चीज़ें होती हैं। उसी क्रम में जब हम वायरस से रेजिस्टेंट के लिए बनाते हैं तो वायरस में जैसे कि मैंने इसका भी आपको एक लेक्चर मिल जाएगा मेरा, जाके आप उसको डिटेल में पढ़ लीजिएगा। बस एक बात यहाँ पे मैं आपको एडिशनल बताऊंगा, वहीं से ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। तो वायरस के स्ट्रक्चर में जब आपने पढ़ा होगा तो मैंने वहाँ पे आपको बताया था कि वायरस के जो स्ट्रक्चर होते हैं उसमें आपका कैप्सिड एक होता है, ठीक है, कैप्सिड होता है, इसके अलावा इनकी एक कोट प्रोटीन होती है। तो ये सारे स्ट्रक्चर होते हैं जिनका अगर आप स्ट्रक्चर डिटेल में वायरस का पढ़ेंगे तो ऐसा स्टडी में पाया गया है कि जो वायरस की जो कोट प्रोटीन होती है अगर हम उसको लेकर बनाते हैं, मतलब जो भी अगर आपको रेजिस्टेंट प्रोवाइड कराना होता है तो कोट प्रोटीन के जीन जो होते हैं, हालांकि ये मैकेनिज्म जो है वो अननोन है कि क्यों ऐसे रेजिस्टेंट मिल जाते हैं हमको, लेकिन ये हम उनका इस्तेमाल करके हम जेनेटिकली इंजीनियर्ड बना सकते हैं कि जैसे क्या होगा कि वायरस डिजीज नहीं आएगी। तो यहाँ पे जो हम वायरस के पार्ट का इस्तेमाल करते हैं वो आपका कोट प्रोटीन होता है। बस इतनी बातें याद रखिएगा, आगे आपकी सारी चीज़ें सॉल्व हो जाएंगी, बाकी चीज़ों को मैं आगे कवर कर दूंगा। तो यानी कि यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर दिया गया है 878 है 512। तो आगे से जब भी आप वायरस पढ़ेंगे तो इतना याद रखिएगा कि बायोटेक्नोलॉजी में अगर आपसे पूछा जाएगा कि वायरस से रेजिस्टेंट के लिए हमको कुछ बनाना है तो हम किस चीज़ का इस्तेमाल करेंगे, तो हम हमेशा कोट प्रोटीन का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। तो ये मैंने आपको कवर कर दिया है। इसके बाद आपके लिए एक क्वेश्चन और पूछा गया है, ये मैं, मैंने इसको पढ़ाया नहीं बट ये आपका बेसिक क्वेश्चन है। अगर आप ट्वेल्थ में भी या बीएससी लेवल पे जब आप स्टोमेटा वगैरह पढ़ते हैं तो ये क्वेश्चन वहाँ से सॉल्व हो जाने चाहिए। तो बेसिकली थोड़ा देख लेते हैं।
तो जब स्टोमेटा की स्टोरी पढ़ते हैं तो reduce CO two concentration favour opening of stomata while increase CO two concentration promote stomata closing. तो ये आपकी बात बिल्कुल सही है। एक्चुअली में इसमें होता क्या है कि जब आप इसको देखते हैं तो जब आप स्टोमेटा की ओपनिंग एंड क्लोजिंग पढ़ते हैं तो जब सी ओ टू की कंसंट्रेशन में कमी आती है तो स्टोमेटा जो होता है वो ओपन हो जाता है, ठीक है। ये याद रख लीजिएगा, बाकी इस, इस पार्ट को भी पढ़ लीजिएगा डिटेल में। और जब भी आप प्लांट हार्मोन पढ़ते हैं तो वहाँ पे आपका नाम आता है एब्सिसिक एसिड। तो एब्सिसिक एसिड का दूसरा नाम जो होता है इसको स्ट्रेस हार्मोन कहते हैं, इसको याद रखिएगा, हो सकता है नेक्स्ट टाइम आपसे एग्जाम में पूछा जाए। तो इसका नाम ही स्ट्रेस इसलिए है क्योंकि ये इसकी जब एक्युमुलेशन होता है तो स्टोमेटा जो होते हैं वो क्लोज हो जाते हैं। बेसिकली स्टोमेटा जो पार्ट होता है ये प्लांट्स में ट्रांसपायरेशन एक प्रोसेस होता है उसमें इन्वॉल्व होता है, ये आप जानते होंगे, ठीक है। तो कुल मिला के यहाँ पे एब्सिसिक एसिड क्लोजिंग के लिए होता है, जब सी ओ टू की कंसंट्रेशन डाउन होती है तो वो ओपनिंग हो जाती है, और जब सी ओ टू की कंसंट्रेशन बढ़ती है तो क्या होता है, क्लोजिंग हो जाती है। तो इसको याद रखिएगा, सिंपल सी लॉजिक है भाई, सी ओ टू कोई अच्छी चीज़ तो है नहीं, ठीक है। तो उसी हिसाब से आप यहाँ पे ट्रेस कर लेंगे तो दोनों ही स्टेटमेंट जो होंगे यहाँ पे ट्रू हो जाएगा, both statement one and statement two are true. तो यानी कि यहाँ से हमने क्या सीखा, यहाँ से हमने ये सीखा कि हमको ग्रेजुएशन लेवल तक में जो भी हमने ये जो बेसिक चीज़ें हमने पढ़ी हैं ट्रांसपायरेशन, ये चीज़ों को हमको पढ़ते रहना चाहिए और इस पार्ट को भी आप एग्जाम में देख के जाइएगा, हो सकता है एक क्वेश्चन आपको आराम से मिल जाए एग्जाम में, ठीक है। तो ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन यहाँ पे इन्होंने ड्राइव किया था। इसके बाद ये भी क्वेश्चन मैंने आपको बताया हुआ है, जब मैंने आपको आई सी एम आर के प्रीवियस लेक्चर रिवाइज कराए थे वहां से पूछा गया, which of the following is the main effect of cytokinin in a tissue culture system. तो साइटोकाइनिन ये मैंने आपको बताया था कि दो हार्मोन होते हैं उनका इस्तेमाल किया जाता है, ऑक्सिन एंड साइटोकाइनिन। आज तक जानते थे तो बहुत अच्छी बात है, नहीं जानते थे तो आज जान लीजिएगा। ऑक्सिन जो होता है इसका लेवल ज़्यादा होता है तो ये रूट का फॉर्मेशन करता है, साइटोकाइनिन जो होता है ये शूट का फॉर्मेशन करता है। और ये जब इन दोनों का कंसंट्रेशन बराबर हो जाता है, इसको मैं ऐसे लिख देता हूँ, दोनों ही इक्वल हो जाते हैं, तब कैलस का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। इतनी इन्फॉर्मेशन याद रखेंगे, बहुत सारे क्वेश्चंस आपके क्लियर हो जाएंगे। बाकी डिटेल में जाके आप इसको पढ़ सकते हैं, बुक्स में अवेलेबल रहेंगी, ठीक है। तो यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि साइटोकाइनिन आपका क्या करेगा, तो साइटोकाइनिन आपका शूट इलोंगेशन करेगा। तो ये आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे adventitious shoot formation, sorry elongation नहीं, शूट का फॉर्मेशन करता है, रूट फॉर्मेशन, शूट फॉर्मेशन। यहाँ पे थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड किया था, तो शूट का इलोंगेशन नहीं करता है, शूट का फॉर्मेशन करता है, ठीक है। तो ये पार्ट भी आप हमेशा याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है और हमेशा यहाँ से क्वेश्चंस आते हैं। फिर ये मैचिंग जो कि आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट मैचिंग है, हमेशा आपको मिल जाएगा। बेसिक जब भी आप बायोटेक्नोलॉजी पढ़ेंगे तो वहाँ पे या कुछ भी अगर आप बेसिक भी पढ़ेंगे ना तो एंजाइम्स के एक्शन में ये चार्ट हमेशा याद रखिएगा। मैं आज आपको ये बता देता हूँ। बाकी इस मैचिंग से जो भी हमको मिलेगा उसको आप एक अपने सेपरेट कॉपी बना लीजिएगा, ठीक है। एक अपनी कॉपी बना लीजिएगा, उसमें नोट डाउन कर लीजिएगा और डेली आप इसको रिकॉल करिएगा, क्योंकि अभी तो मैचिंग के फॉर्म में है, तो अगर आप किसी एक को भी ट्रेस करेंगे तो आपका आंसर सही हो जाएगा। बट आपको क्या करना है, बट आपको अपने आगे तैयारी के लिए हो सकता है सीधा पूछ लिया कि टाइप टू रेस्ट्रिक्शन एंजाइम कैसे कार्य करेंगे, तब आपको देखना पड़ेगा।
तो यहाँ पर जो आपको देखना है वो आपको ये देखना है कि कैसे आप इन चीज़ों को मैचिंग करेंगे। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर जो ध्यान रखना है डीएनए लाइगेज। समझ लीजिए अगर आप इसमें से कुछ नहीं जानते हैं तो डीएनए लाइगेज आपने पढ़ा होगा, जो कि जब आप डीएनए पॉलीमरेज पढ़ते हैं, रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी पढ़ते हैं या डीएनए का रेप्लिकेशन पढ़ते हैं, तो वहाँ पे एक लाइगेज आता है जो कि डीएनए को ज्वाइन करता है, join the two DNA molecule of the fragment, ठीक है। तो डीएनए लाइगेज जो होता है वो जोड़ने का काम करता है और रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस तोड़ने का काम करता है, ठीक है। तो लाइगेज को हम मॉलिक्यूलर ग्लू भी बोला जाता है, इसको याद रखिएगा, ठीक है। और रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस को सीजर बोलते हैं, ठीक है, मतलब कैंची है, काटने का कार्य करती है। नेक्स्ट टाइम अगर ऐसे पूछ लिया तो छोड़ना नहीं है। तो यहाँ पे अगर आप मिलाएंगे तो आपको ई में फोर्थ ऑप्शन सभी में दिख जाएगा, ठीक है। यहाँ भी है, यहाँ भी है, यहाँ भी है, यहाँ नहीं है, तो एक ऑप्शन आपका कट गया। कैसे ट्रेस करते हैं ये आप समझ लीजिए। इसके अलावा अगर आप इसमें और अंदर तक जाएंगे तो आपको एल्कलिन फॉस्फेटेज मिलेगा, ठीक है। ये क्या करता है, आपके रिमूव करते हैं, टर्मिनल फॉस्फेट को रिमूव करने पर आएगा। भाई ऑब्वियस सी बात है, नाम में ही फॉस्फेटेज है, तो यानी कि क्या करेगा, ये फॉस्फेट को रिमूव करेगा। तो यहाँ पे आप देख लीजिए एक ही ऑप्शन में दिया गया है रिमूव the terminal phosphate, ठीक है। तो यहाँ पे आप ए को थर्ड से मिला देंगे, यहीं पर आपका सारा आंसर निकल आया दो ऑप्शन को ट्रेस करने पर। और 2888 इसका क्वेश्चन आईडी है और 549 जो है वो इसकी आंसर की है। बाकी रिमेनिंग चीजों को पढ़ लीजिएगा। पॉलीन्यूक्लियोटाइड काइनेज, काइनेज हमेशा जब अब भी आप Biochemistry मैंने आपको पढ़ाई थी, मैंने आपको वहां बताया था, ठीक है। काइनेज जो होते हैं वो फॉस्फेट ग्रुप को ऐड करते हैं, तो ये भी आपका बहुत ही आसान क्वेश्चन था। तो यहाँ पे ऐड करना है तो आप बी को 5 से मिला दीजिए, यहाँ हो गया। बाकी रिमेनिंग जो है वो आप देख लेंगे आराम से, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर क्लीवेज का काम आपका बाकी एंजाइम्स करेंगे, समझ रहे हैं। तो इस पर्टिकुलर चीज़ों से हमने ये सीखा है। बाकी आप इस पर्टिकुलर एंजाइम्स का आप एक कॉपी पे नोट डाउन करेंगे, जो भी करेक्ट ऑप्शन है उसको लिखेंगे और आगे के एग्जाम्स के लिए आप क्या करेंगे, इसको रिकॉल करेंगे, समझ रहे हैं। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आराम से निकल जाता है ये क्वेश्चन। फिर बेसिक आपका मोलैलिटी, मोलैलिटी आपका पीछा नहीं छोड़ेगा। अगर आपको इनसे डर लगता है तो एग्जाम्स क्रैक कर लेंगे, बट जब आप इंटरव्यू के लिए जाएंगे वहां पे आपको इनका सामना हो जाएगा। और अल्टीमेटली जब आप रिसर्च फील्ड में आएंगे तो जब आपको बफर बनाना होगा, कोई काम करना होगा, तो ये आपका बहुत ही आसान चीज़ होती है, मतलब बेसिक चीज़ होती है। लोग फिर इसके बारे में आपको जज भी करना शुरू कर देते हैं। तो मतलब साइंटिस्ट पहला क्वेश्चन आपको कितनी नॉलेज है वो बाद में पूछेगा, पहले आपसे ये पूछेगा कि आपको 0.9% NaCl बनाना आता है कि नहीं बनाना आता है, समझ रहे हैं। तो इस पहलू पे अगर आपकी कमजोरी है तो इसको जरूर तैयार कर लीजिएगा। तो मोलैरिटी जो होती है वो एक्सप्रेस किया जाता है number of moles of the substance आपका जो एक्सप्रेस किया जाता है वो आपके लीटर में किया जाता है। तो यहाँ पे लीटर कोई ऑप्शन में दिया नहीं था, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि आप मिलीलीटर कर दीजिए। तो चूंकि आपका मोल है ना, अगर आपका मिली मोल होगा तब आप मिलीलीटर पे जाएंगे। तो जब आपका लीटर है तो जब आप इसको डिटेल में पढ़ेंगे तो ये आपका जो होता है ये आपका one cubic decimetre of the solution होता है। तो ये इसका डिफिनेशन में जब आप पढ़ेंगे अच्छी बुक्स में, नॉर्मल बुक्स में, किसी भी आपको केमिस्ट्री की बुक में जब आप मोल कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे तो वहाँ पे ये आपको आराम से मिल जाएगा। और ये ऐसी चीज़ है कि आप इसको देख लीजिए, ठीक है, समय रहते देख लीजिए, नहीं तो फिर दिक्कत ही होगी, क्योंकि हो सकता है कि आप एग्जाम क्रैक कर ले जाओ लेकिन आपको इंटरव्यू में जो एग्जामिनर होगा ना वो आपसे पूछेगा मोलैरिटी, मोलैरिटी, नॉर्मेलिटी, ठीक है, तो इस पहलू को पढ़ लीजिएगा। तो यानी कि यहाँ पे उन्होंने करेक्ट ऑप्शन दिया है, अच्छा क्वेश्चन डराइव किया गया है। नॉर्मल अगर वो लीटर में दे देते तो बहुत ही आसानी से निकल जाता, लेकिन इन्होंने यहाँ पे क्वेश्चन इन्होंने कॉम्पैक्ट किया। फिर यहाँ पे आपका मॉलिक्यूलर बायोलॉजी से एक क्वेश्चन और आपका पूछा गया है, given below are the two statement, Watson and Crick propose semi conservative DNA का रेप्लिकेशन। तो ये तो बहुत ही सही बात है भाई, वॉटसन क्रिक ने ही दिया था, बाद में इनको नोबेल प्राइज दिया गया, यही तो कहानी थी इनकी। इसके बाद sulphur 35 is used in proving semi conservative DNA replication, तो ये आपका फॉल्स है, एक्सप्लेनेशंस मैंने यहाँ पे लगाया हुआ है। सल्फर और फास्फोरस यूज किए जाते हैं, ठीक है। और एक चीज और यहाँ पे समझ लीजिएगा, फास्फोरस का 32 आइसोटोप और सल्फर का हमेशा 35 आइसोटोप यूज किया जाता है जब भी हम कोई रेडियो लेबलिंग एक्सपेरिमेंट करते हैं, ठीक है। तो इसका जो एक्सपेरिमेंट था वो जब एवेरी मैकलॉड एंड मैकार्टी ने बताया था, मैं थोड़ा सा यहाँ पे ब्रीफ कर देता हूँ कि इन्होंने बोला कि डीएनए जो है वो जेनेटिक मटेरियल है, ठीक है, एक्सपेरिमेंटली इन्होंने प्रूफ किया था, हालांकि इस पर भी अभी संदेह था। तो इसका जो फाइनली प्रूफ दिया था वो हर्षा और चेस ने दिया था, तो उस एक्सपेरिमेंट में इन्होंने इसका इस्तेमाल किया था, ठीक है। बाकी वाटसन क्रिक ने यहाँ पे मैंने लगाया है, इन्होंने प्रपोज किया था सेमी कंजर्वेटिव डीएनए रेप्लिकेशन, मतलब एक जो होगा वो पेरेंट से आएगा और एक जो होगा वो न्यू सिंथेसिस होगा, बस यही इसकी स्टोरी थी। एक्सपेरिमेंटल प्रूफ के लिए मैथ्यू मेसलसन, इसका नाम याद रखिएगा, एग्जाम में नेक्स्ट टाइम आपसे पूछा जा सकता है, और फ्रैंकलिन स्टेहल ने किया था और इन्होंने यूज किया था हैवी नाइट्रोजन को एन फिफ्टीन। तो ऐसे क्वेश्चंस आपने एग्जाम में देखे होंगे सी एस I R वगैरह के कि एन फिफ्टीन था, एन फोर्टीन था, तो कैसे आपको चैन मिलेंगे, इस तरीके से क्वेश्चंस आते हैं। तो ये वहीं से पूछा गया था। तो यानी कि आर जो है वो फॉल्स है, ए जो है वो ट्रू है, तो यही आपको ट्रेस करना था। तो यहाँ पे जो इसका करेक्ट ऑप्शन बनेगा statement one is a true and statement second is the false. समझ रहे हैं? तो ये एक्सपेरिमेंटल पार्ट को भी आप तैयार करिएगा, ये सब चीजें इंपॉर्टेंट है, बेसिक बायोलॉजी है, ऐसे क्वेश्चंस आपको आराम से नंबर देखा जाते हैं। फिर इसके बाद ये मैंने साइंटिस्ट का आपको बताया, इसके अलावा मैंने आपको आईसीएमआर के टाइम पर भी मैंने आपको बताया था कि ऐसे क्वेश्चन जरूर पढ़ के जाइएगा, जिसमें से क्राइस्पर अगर आप देख लीजिए, क्राइस्पर मैंने बोला है कि टूल्स टेक्निक में बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, और इसमें दो बातें याद रखिए, आराम से क्वेश्चन आपका निकलेगा। एक तो रिसेंट में जो नोबेल प्राइज दिया गया था वो चार्ल्स पेंटनर को दिया गया था, ठीक है। तो एक तो ये क्राइस्पर का ये हो गया, और इसमें इस पार्ट में पूरे एक गाइड आरएनए का यूज किया जाता है, ठीक है, जो अभी सीएसआईआर के पेपर में पूछा गया था। तो डी का आप सेकंड से मिलाएंगे, यहाँ पे दो ऑप्शन में देखने को मिल रहा है।
ठीक है, बाकी ऑप्शंस आपके कट गए, बिल्कुल कट गए। अब यहाँ पे अगर आपको रिमेनिंग ऑप्शंस यहाँ पे देखने हैं तो अगर आप एर्बर, नैथन और स्मिथ पर जाएंगे तो ये आपके रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस की डिस्कवरी के लिए थे। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख लीजिए कि आपको कहाँ पे देखने को मिल रहा है recombinant DNA technology using restriction endonuclease. बाकी मैं इसका डिटेल में आपको पढ़ा दूंगा। ठीक है, तो ए का आप थर्ड से लगा देंगे, यहाँ पर भी इन्होंने चालाकी किया है, दोनों ऑप्शंस में दिया गया है। फिर आपका एजेड फायर एंड मिलो, तो ये आपके आरएनए आई टेक्नोलॉजी के हैं, जो बच्चे हमारे बीटी वाले हैं बहुत आसानी से जान जाएंगे। बाकी अभी शायद मैंने इसका नहीं लगाया है, बट ये आराम से मैंने अपने, जब आप जाके देखिएगा जहाँ पे मैंने आरएनए आई टेक्नोलॉजी पढ़ाई है वहाँ पे, मतलब आईसीएमआर का जब क्वेश्चन सॉल्व कराया है तो उसी बीच में ये आ गया है। ठीक है, तो बी को आपको मिला देना है, बी को आपको किससे मिला देना है, यहाँ पर आप देख लीजिए, एक सेकेंड, एर्बरनाथन का किससे हो गया, रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी से हो गया। ठीक है, और हाँ तो बी का आपका, हाँ तो बी का फर्स्ट ही होगा, तो ये ऑप्शंस आपका करेक्ट हो जाएगा। ए का थर्ड, बी का फर्स्ट, सी का फोर, डी का सेकंड। ठीक है, तो यानी कि इन्होंने करेक्ट ऑप्शन दिया है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, राइट। फिर यहाँ पर हम नेक्स्ट पार्ट की तरफ चलते हैं। ये आपका बेसिक एंजाइम से क्वेश्चन था, इसको भी हम देख लेते हैं। ठीक है, तो ये एंजाइम्स के क्वेश्चन आपसे पूछे गए कि peptide bond of a protein is the formed by the enzyme peptidase. पहले आप सारी स्टेटमेंट को देख लीजिए, आपको करेक्ट बताना है। The primary structure of a protein is sequence of amino acid joined by the peptide bond. Basic information है, डेफिनेटली आपको पता होना चाहिए, तो ये आपका ट्रू स्टेटमेंट है, हमको करेक्ट बताना है। तो बी तो आपके ऑप्शंस में होने ही चाहिए, तो यहाँ पर आप इसको काट दीजिए। Tertiary structure of a protein is stabilised by ionic hydrogen and covalent bond. ठीक है, तो यहाँ पे आप समझिएगा टर्सरी स्ट्रक्चर जब आप पढ़ते हैं, हालांकि वहां पे लेवल पर जाएंगे तो हाइड्रोजन बॉन्ड भी एग्जिस्ट करता है, बट कोवैलेंट नहीं होता है। ठीक है, कोवैलेंट क्यों नहीं होता है, क्योंकि वो आपके जब प्राइमरी स्ट्रक्चर पढ़ते हैं तो वहीं पर जो कोवैलेंट बॉन्ड का फॉर्मेशन होना होता है वो वहां पर हो जाता है, जिसमें आपका एग्जाम्पल आता है डाइसल्फाइड लिंकेज वगैरह। ठीक है, और इसके अलावा हाइड्रोजन भी अगर आप बहुत अच्छे लेवल तक जाएंगे ना, तो वो जैसे आप जब आप इंट्रामोलिकुलर या आप अल्फा हेलिक्स या बीटा हेलिक्स पढ़ते हैं ना, तो ये हाइड्रोजन बॉन्डिंग से तो बनते हैं, तो ये आपके सेकेंडरी स्ट्रक्चर होते हैं। ठीक है, तो यहाँ से भी आप इसको ट्रेस कर सकते हैं, तो ये ऑप्शन आपका फॉल्स हो जाएगा। तो यानी कि सी ऑप्शन अगर आपका फॉल्स है तो यहाँ पे आपका ये भी नहीं होना चाहिए। ठीक है, सी ऑप्शन आपका नहीं होना चाहिए, तो ये आपका हो गया। इसके बाद आपसे पूछा जा रहा है hydrophilic and hydrophobic character of amino acid residue is important to the tertiary structure of a protein, तो ये बात आपकी सही है। इसके अलावा ability of a peptide bond to form intramolecular hydrogen bond is important to secondary structure.
ठीक है, तो सेकेंडरी स्ट्रक्चर में आपकी हाइड्रोजन बॉन्डिंग तो होती ही है, तो यानी कि ई जो होगा वो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। तो आप यहाँ पे देख लीजिए, तो आपका जो बनेगा right answer B D E बनेगा। और पेप्टाइड बॉन्ड की जो सिंथेसिस होती है वहाँ पे पेप्टाइडेज नहीं होता, क्योंकि पेप्टाइडेज तो आपका तोड़ने वाला एंजाइम होता है, ठीक है, ब्रेक करता है पेप्टाइड बॉन्ड को, फॉर्मेशन नहीं करता है, ठीक है। तो ये आपका इनकरेक्ट ऑप्शन हो जाएगा और ये आपका बेसिक क्वेश्चन था जो कि आराम से यहाँ पे सॉल्व हो सकता था। और यहाँ पे आप देख सकते हैं 2852, इसका करेक्ट आंसर 407 है। तो अभी तक जो मैंने यहाँ पे क्वेश्चन डिस्कस किए हैं ये आपके normal biochemistry part, molecular biology कह लीजिए, लाइफ साइंस कह लीजिए, यहीं से क्वेश्चन आए हैं। और आप पेपर किसका देने गए थे, आईसीएआर का पेपर देने गए थे Biochemistry स्ट्रीम से। तो यानी कि चीज़ें वही सब होती है घूम फिर के, बस आपको एक अच्छी तैयारी के साथ वहां पे जाना है और अपनी स्टडी पे भरोसा रखना है। फिर ये क्वेश्चन भी, इस तरीके के क्वेश्चन भी आजकल जो है वो आपका एनटीए डेराइव कर रहा है, तो इनसे भी आप चौकन्ने हो जाइए। जिस तरीके से अभी सीएसआईआर में भी इन्होंने ऐसा ही क्वेश्चन पूछा था कि what is the histone octamer made up of, तो हिस्टोन ऑक्टामर कैसे बने होते हैं। तो जब आप हिस्टोन ऑक्टामर पढ़ते हैं तो वहां पे हिस्टोन जो प्रोटीन होते हैं, अगर आपको याद हो तो H one, H two A, H two B, H three और एच फोर, समझ रहे हैं, जिसमें से आप याद रखिएगा जब ऑक्टामर बनाते हैं तो ये केवल इतने बनाते हैं ऑक्टामर, ठीक है। ऑक्टामर में जो पार्टिसिपेट करते हैं वो इतने करते हैं। और एच वन जो होता है ये आपका क्या होता है, ये आपका लिंकर डीएनए का काम करता है, मतलब जोड़ने का काम करता है, ठीक है। तो ऑक्टामर में आपके केवल चार यहाँ पर आ जाएंगे, यहाँ पे चार डिफरेंट टाइप के ही हिस्टोन बाइंड करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपको एक ही ऑप्शन में दिख रहा है four different type and eight histone, क्योंकि ये ऑक्टामर है तो ये जब रैप करेंगे तो चार को दो से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो आठ बन गए, कॉमन सेंस की बात है। तो 547 जो होगा ये इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। ऐसे क्वेश्चन हिस्टोन जो कि एक फेवरेट टॉपिक है और ज़्यादा कुछ इसमें है नहीं, ठीक है, आराम से इसको आप कर लेंगे। और थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स में जाते हैं तो इसकी आप इसके कौन से अमाइनो एसिड्स हैं या उनके जो भी चीज़ें हैं वो सीएसआईआर में पूछा गया है, तो उस पहलू पर भी आप जरूर देखिएगा, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन आपका आराम से लग सकता था मॉलिक्यूलर बायोलॉजी का। इसके बाद जब आप एग्रीकल्चर फील्ड में जा रहे हैं तो नाइट्रोजन फिक्सेशन भी मैंने आपको बताया है, और किसी भी एग्जाम में ये पूछा जाता है, चाहे वो सीएसआईआर हो, चाहे वो आईसीएमआर हो, चाहे वो डीबीटी हो, हर एग्जाम में आपसे पूछा जाएगा। तो यहाँ पर भी असर्शन रीजन दिया गया है, बेसिक इन्फॉर्मेशन है, असर्शन है नाइट्रोजनस एंजाइम कॉम्प्लेक्स ये highly sensitive to oxygen and must be protected from oxygen for nitrogen fixation. तो ये आपको पता है नाइट्रोजनस एंजाइम जो होता है वो हाईली सेंसिटिव होता है ऑक्सीजन के, इसीलिए यहाँ पे क्या होता है एक लेग हीमोग्लोबिन प्रोटीन होती है। ये भी मैंने आपको लिटिल बिट बताया है, बाकी अगर आपने बेसिक्स पढ़े होंगे तो ये आपको पता होगा। इसके बाद यहाँ पे कह रहा है कि Azotobacter form specialised cell structure called heterocyst to prevent oxygen inactivation of nitrogenase. तो यहाँ पे एक हेटेरोसिस्ट की स्टोरी आती है, हालांकि ये थोड़ा सा ऊपर लेवल की बात है, बट यहीं पर इस बात को समझते चलिए और अपने नोट डाउन करते जाइएगा कि हेट्रोसिस्ट जो बनता है ये आपका बेसिकली साइनोबैक्टीरिया के जो फैमिली होते हैं मेंबर, वो बनाते हैं जब नाइट्रोजन फिक्सेशन करते हैं, तो वो एजोटोबैक्टर में नहीं होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हेट्रोसिस्ट जो आप यहाँ पे इस पार्ट को अगर आप पढ़ेंगे तो ये आपका नॉस्टॉक में बनता है, ठीक है, ये आपका साइनोबैक्टीरिया होता है। और एक चीज और याद रखिए कि हेट्रोसिस्ट में पीएस सेकंड नहीं होता है, क्योंकि आप जब फोटोसिंथेसिस पढ़ते हैं तो पीएस फर्स्ट होता है, पीएस सेकंड होता है। तो यहाँ पे पीएस सेकंड एब्सेंट होता है, तो एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है, इसको आप याद रखिएगा। इसीलिए oxygen is not evolve due to the absence of PS second, however PS first remain active, जो कि एटीपी का, अ, which generate ATP required to fix nitrogen, समझ रहे हैं। तो ये बात आप हमेशा याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है जो कि मैंने आपको बता दी। दो बातें याद रखिएगा, हेट्रोसिस्ट किसमें होता है, नॉस्टॉक में होता है, एनाबाइना, नॉस्टॉक, ये सब आपने पढ़ा होगा नाइट्रोजन फिक्सेशन में, ठीक है। तो ये आपका साइनोबैक्टीरिया में होता है, तो यानी कि इसका जो करेक्ट आंसर बनेगा ए जो है वो ट्रू है और आर जो है वो फॉल्स है। बाकी यहाँ से जो हम सीख कर जा रहे हैं कि नाइट्रोजन फिक्सेशन आपको अच्छे से तैयार करना है अपने नेक्स्ट एग्जामिनेशन के लिए। फिर यहाँ पे एक आपका मैचिंग, ये भी मेरे पढ़ाए हुए टॉपिक से है, कोलेस्ट्रॉल का एक आपको लेक्चर मिल जाएगा जो यहाँ पे नए बच्चे ज्वाइन किए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैचिंग के क्वेश्चन जैसा मैंने आपको बताया है कि अगर एक भी आपका सही होगा तो सारी चीजें हो जाएंगी। लोवा स्टैटिन या स्टैटिन, इसके बारे में मैंने बहुत बताई, आईसीएमआर ने भी क्वेश्चन पूछा, आईसीएआर ने भी क्वेश्चन पूछा है, तो इसको मिला दीजिएगा कोलेस्ट्रॉल लोअरिंग एजेंट, तो यानी कि डी का सेकंड हो जाएगा। और डी का सेकंड जब आप आएंगे तो यहाँ पे एक ही ऑप्शन में दिया गया है, तो आपको ज़्यादा कुछ करना ही नहीं है, तो यानी कि पाँच सौ बासठ जो होगा वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बाकी कुछ इसमें ज़्यादा चीज़ नहीं है, आराम से यहाँ पे दिया गया है, इसको बाकी चीज़ों को आप पढ़िएगा और नोट डाउन कर लीजिएगा कि कौन चीज़ें कहाँ पे यूज़ की जाती हैं, समझ रहे हैं। तो ये आपका होमवर्क है, इसमें जो भी राइट आंसर्स दिए गए हैं, पर्टिकुलर हो सकता है नेक्स्ट टाइम पूछ ले कि एंटी कैंसर एजेंट कौन सा है, ठीक है, तो यानी कि आपका बिलियोमाइसिन है। तो इस तरीके से आपको क्या करना है याद रखिएगा, हो सकता है सीधा क्वेश्चन आपसे नेक्स्ट टाइम पूछ ले, ठीक है। जैसे एस्पार्टेम मैंने आपको पढ़ाया था, aspartic acid and phenylalanine होता है, तो ये आपका बी हो जाएगा, बी का फोर्थ में ऑप्शन आ जाएगा। तो ये सब बहुत बेसिक चीजें होती हैं, समझ रहे हैं। तो खैर ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी। बाकी अगर आप मेरा चैप्टर पढ़ के जाते कोलेस्ट्रॉल, चार नंबर आपको आराम से मिल जाता है यहाँ पे, समझ रहे हैं। तो इसी वजह से अपने ज्ञान पे भरोसा रखिए। इसके बाद एक क्वेश्चन और आपका नाइट्रोजन फिक्सेशन से पूछा गया है कि बायोलॉजिकल नाइट्रोजन फिक्सेशन कन्वर्ट करते हैं नाइट्रोजन को अमोनिया में। ये बात बिल्कुल सही है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। Biological nitrogen fixation catalyse by nitrogenase protein complex होते हैं, लेगुमिनस प्लांट में आपने पढ़ा होगा, बिल्कुल सही है। नाइट्रोजिनेज की जब भी बात आएगी तो एफ ई एम ओ प्रोटीन होता है, इसको भी याद रखिएगा, मतलब इनको कैटलिस्ट करने के लिए इनकी आवश्यकता होती है, ठीक है। आयरन मॉलिब्डेनम की जरूरत होती है, लेगुमिनस प्लांट होते हैं, ठीक है। तो करेक्ट आंसर आपको यहाँ पे चूज करना है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ए जो है वो ट्रू है, बी भी ट्रू है, और ये जो है ये इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन है। तो यानी कि 521 इसका करेक्ट ऑप्शन बन जाएगा। Both A and R true, the R is the correct explanation of the A, समझ रहे हैं। तो यहाँ पे 521 दिया गया है, इस पार्ट को अच्छे से पढ़ लीजिएगा, हर एग्जाम में आपसे पूछा जाएगा।
फिर यहाँ पर आपका ट्रांसपायरेशन से एक क्वेश्चन और पूछा गया है, मैंने ऐसे ही लगा दिया है। ट्रांसपायरेशन में occur through the cuticle lenticel stomata. Basically आपको याद रख लीजिएगा यहाँ से 90% ट्रांसपायरेशन आपका स्टोमेटा से होता है, बट क्यूटिकल से भी आपका 7 से 8% होता है और लेंटिसल से भी आपका 1 से 2% होता है। तो ये तीनों प्लांट के जो आर्गन होते हैं वो इस्तेमाल होते हैं, यानी कि ये ट्रू स्टेटमेंट है। Transpiration create suction force and help in the ascent of sap. तो जब भी आप प्लांट में बॉटनी आप पढ़ने जाते हैं तो वहाँ पे आपने पढ़ा होगा कि एसेंट ऑफ सैप का मतलब होता है पानी का चढ़ना, तो उस पूरे प्रोसेस में ट्रांसपायरेशन हेल्प करता है। तो यानी कि ये स्टेटमेंट जो होगा ये आपका ट्रू हो जाएगा। तो यानी कि जो इसका करेक्ट ऑप्शन बनेगा, बोथ स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है, और इसको याद रख लीजिएगा। ट्रांसपायरेशन थोड़ा पढ़ लीजिएगा, कुछ में बहुत ज़्यादा 3-5 नहीं है, नहीं होगा तो कभी मैं ही अपलोड कर दूंगा वीडियो, ठीक है। तो इस पार्ट को जरूर पढ़ के जाइएगा कि एनटीए की नज़र में ये है, तो हो सकता है नेक्स्ट टाइम आपसे क्वेश्चन डिराइव किया जाए, राइट। तो ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए हो गई है। बाकी ये क्वेश्चन जो कि मेरा ही पढ़ाया हुआ क्वेश्चन है, जब मैंने लिपिड की बायोसिंथेसिस पढ़ाई है उसको जाके आप पढ़िएगा। सिंपल सा क्वेश्चन पूछा गया, which of the following enzyme is responsible for hydrolysis of stored triacylglycerol to release fatty acid in germinating seed. तो जब आपको लिपिड का डाइजेशन करना है तो आप लाइपेज एंजाइम यूज करोगे 14442861, समझ रहे हैं। तो यहाँ पे बहुत अच्छा क्वेश्चन यहाँ पे पूछे गए हैं। इसके बाद ये पार्ट जो अभी तक हमने डिस्कस किया ये आपके सेक्शन बी थे, मतलब एक्चुअली में इस पेपर में होता क्या है, तीन पार्ट में बटे होते हैं, ए बी सी। ए आपका जनरल नॉलेज होता है, जो भी रहता हो, जितने भी क्वेश्चंस रहते हो। बी आपका मतलब ओवरऑल सब्जेक्ट स्पेसिफिक रहेगा, ठीक है, मतलब ओवरऑल, मतलब अगर आपने चूज किया है Biochemistry भी चूज किया है तो भी आपसे लाइफ साइंस ही पूछा जाएगा। और जब आप सी पर आएंगे तो वो आपके पर्टिकुलर सब्जेक्ट स्पेसिफिक होगा कि अगर आपने Biochemistry से फॉर्म फिल किया है तो फिर वो सेक्शन सी जो चलेगा वो आपका Biochemistry से चलेगा। तो अभी तक हमने क्वेश्चन पार्ट बी को देखा है, जहाँ पे लगभग मैंने 20-20 क्वेश्चन डिस्कस किए हैं जो आराम से लगने वाले थे, जिसमें से एटलीस्ट मैं कह सकता हूँ कि 12-14 क्वेश्चन मेरे पढ़ाए हुए थे, ठीक है। और इतने क्वेश्चन बहुत होते हैं अगर आपको एक अच्छा स्कोर करना है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसके बाद अगर आपका यहाँ पे और डिटेल में अगर आप जाते हैं, जहाँ पे ये क्वेश्चन मैंने ये उठाया है, जब आप सब्जेक्ट स्पेसिफिक में आते हैं तो what is the first stable product of the photosynthesis in the C four plant. तो जब आप सी फोर साइकिल पढ़ते हैं तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, क्योंकि सी थ्री में भी एक उसके लिमिटेशन होती है। तो जब सी फोर प्लांट होते हैं तो ये सब पढ़ के जाइएगा एग्जाम में। तो बेसिकली यहाँ पे क्या होता है कि जब कार्बन जो होता है वो रिएक्ट करता है सी ओ टू से तो वो 4 कार्बन कंपाउंड बनाता है, इसीलिए इसका नाम सी फोर साइकिल ही पड़ा है। तो ज-, अब यहाँ पर तो ये पायरुवेट तो कम कार्बन का है, ये भी कम कार्बन का है, तो ये तो ऑप्शन आपके कट गए। मैलेट भी है, ऑक्सैलो एसिटेट है, लेकिन जब पहला प्रोडक्ट बनता है वो आपका क्या बनता है, स्टेबल प्रोडक्ट जो होता है वो आपका क्या होता है, वो आपका ऑक्सैलो एसिटेट होता है। बस प्रॉब्लम इसके साथ ये होती है कि ये ट्रांसफर नहीं हो सकता है, ठीक है, क्योंकि वहां पे दो सेल्स में बटी होती है, एक आपकी मीजोफाइल होती है और एक आपकी बंडल शीथ होती है, ठीक है।
देख लीजिएगा, हो सकता है ये ऊपर नीचे जो भी हो, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है कि बस ये ट्रांसफर नहीं हो सकता है, इसी वजह से इसको कन्वर्ट कर दिया जाता है मैलेट के फॉर्म में, और मैलेट के फॉर्म में ये ट्रांसफर होता है, समझ रहे हैं। तो ये बहुत ही बेसिक क्वेश्चन था, आराम से ये क्वेश्चन आपको सॉल्व होना चाहिए था। और ये पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, फोटोसिंथेसिस, रेस्पिरेशन, ये सारी चीज़ें आप एकदम से तैयार कर लीजिए, हर एग्जाम में आपको डेफिनेटली मिलेगा। तो आराम से इसका जो करेक्ट ऑप्शन बनेगा वो ऑक्सैलो एसिटेट बन जाएगा, एक हज़ार एक सौ सात सौ बाईस इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। तो ये चीज़ें थी जो मैंने आपको यहाँ तक मुझे आपको बतानी थी, जो कि मैंने आपको यहाँ तक बता दिया है, ठीक है। तो आशा है कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, कुछ चीज़ें आपकी क्लियर हुई होगी, एक तरह से हमने तैयारी भी शुरुआत कर दी है नेक्स्ट एग्जाम्स के लिए, ठीक है। तो यही चीज़ों से ही आप सीख कर जाएंगे, ठीक है। बाकी से कुछ क्वेश्चंस के पार्ट और हैं जो मैं अपलोड कर दूंगा। बाकी ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you very.